हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? या कुंदेंदु तुषार हार धवला, या शुभ्र वस्त्राविता, या वीणावर दंड मंडित करा, या श्वेत पद्मासना, या ब्रह्माच्युत शंकर प्रभृतिर्भी देवे सदा वंदित, सा मांग पातु सरस्वती भगवती निःशेष जाड़िया पहा। वरदे वरदे वीणा वादिनी वरदे। दोस्तों, बसंत पंचमी का त्यौहार फाइनली आ गया है और आप सभी भाइयों और बहनों को बहुत बहुत बधाइयाँ। स्पेशली जो भी बृजनारी परिवार के बच्चे हैं उन सभी को, जो भी कलाकार हैं उन सभी को बहुत बहुत ढेरों शुभकामनाएं। माता सरस्वती आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करे, सच्चे दिल से माँ से यही प्रार्थना है। माता सरस्वती जो अपने ज्ञान, बुद्धि और कौशल का आशीर्वाद घर घर पर बिखराती हैं। वसंत पंचमी का दिन होता है माता सरस्वती का प्राकट्य दिवस माना जाता है और इस दिन उनके निमित्त आप जो भी उपाय करते हैं, उनके निमित्त आप जो भी अर्पण करते हैं, जो भी उनकी प्रेम वाली चीज़ें उनको चढ़ाई जाती है, उसके द्वारा उन्हें तुरंत उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। सरस्वती पूजा है, इसको करने से क्या होता है, एक नई चेतना का संचार आपके अंदर होता है, सकारात्मक भावनाओं का जागरण होता है और शरीर में ताजगी आती है। इस दिन को अबूझ मुहूर्त भी कहा जाता है और कोई भी शुभ काम आप करना चाहें, किसी भी पंडित से, किसी भी ज्योतिष से बिना पूछे आप कोई भी गृह प्रवेश, विवाह आदि का जो भी काम हो, सोलह संस्कार आदि आप वो कर सकते हैं। कहते हैं इस दिन यदि सही मुहूर्त में माँ सरस्वती की पूजा अर्चना की जाती है और सच्चे हृदय से किसी चीज़ की कामना की जाती है, चाहे वो धन ही क्यों ना हो, आपको उसमें सफलता ज़रूर मिलती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बच्चे या कलाकार इसे उपाय को करें, सभी को करना चाहिए, बड़े छोटे, क्योंकि बुद्धि की, ज्ञान की हम सभी को आवश्यकता है। और इस दिन सुबह सुबह स्नान करके पीले वस्त्र धारण किया जाता है। पीला वस्त्र बहुत ही लुभावना माना जाता है, साथ ही साथ हमारे अंदर जो पॉजिटिव ऑरा है, हमारे आध्यात्मिक ऑरा है, उसको बढ़ाता है। किसी भी देव की पूजा करने से पहले गणेश जी की पूजा करनी चाहिए। अतः इस दिन गणेश जी की पहले स्थापना करके फिर माता सरस्वती की स्थापना करके उनका श्रृंगार आदि करें, उनके चरणों में अबीर गुलाल आदि चढ़ाएं, दीपक जलाएं और जो भी स्टूडेंट्स आदि हैं, किताबें हैं, पेन है, पाठ्य पुस्तकें हैं, वो रख सकते हैं वहाँ पे माँ के सामने। और जो वाद्य यंत्र वगैरह बजाते हैं, म्यूज़िक से रिलेटेड है, कला से रिलेटेड है, वो वहाँ पे उन चीज़ों को, अपने वाद्य यंत्रों को रख सकते हैं। इसके बाद माता सरस्वती की पूजा का संकल्प लेकर के आप उनको स्थापित करके पूजन करके भोग लगाएं मीठे चावलों आदि का। और फिर सभी लोग मिल करके माँ की आरती, पूरी विधि मैंने दूसरे वीडियोस में, पिछले कई वीडियोस मैंने दिए हैं, उसमें बताई है, आप ध्यान पूर्वक सारी विधि समझ लें। सभी के माथे पर रोली का, चंदन का टिक तिलक करा के और कलावा बांध करके माँ से प्रार्थना करें। और फिर जो लोग भी स्थायी रूप से अपने घर में माता सरस्वती को विराजित रखते हैं, नेक्स्ट डे आपको वो वापस यथास्थान रख देनी चाहिए। अन्यथा अगर आपने मिट्टी की मूर्ति ले करके आए हैं तो आपको विसर्जन करना होता है। और इस दिन माँ की प्रिय चीज़ों से, जैसा मैंने फर्स्ट में बताया, आपको उपाय करना चाहिए। खासकर माँ को वीणा प्रिय है, पीले भात प्रिय है और मोर पंख प्रिय है। प्रिय चीज़ों में से सबसे ज़्यादा मोर पंख का हम उपाय करते हैं। तो कहा जाता है तंत्र में भी मोर पंख को बहुत ही विशेष माना गया है। पौराणिक काल से ही मोर पंख को बहुत वैल्यूएबल, यहाँ तक कि ग्रह दोषों को भी दूर करने वाला माना गया है। कह और सभी को मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आपने देखा ही होगा फ़ोटो वगैरह में ऋषि मुनि जब भी लिखते हुए दिखाया जाता है तो मोर के पंख की कलम से ही लिखा करते थे। बड़े बड़े ग्रंथ लिखे गए हैं मोर के पंख की कलम से, शास्त्र है, ग्रंथ है, वास्तु है, ज्योतिष है, सभी में मोर पंख को अहम स्थान दिया गया है। भगवान श्री कृष्ण भी स्वयं अपने मुकुट में मोर पंख का इस्तेमाल करते थे और इसमें सभी देवी देवताओं का वास होता है। नवग्रह का वास माना गया है मोर के पंख में और देवताओं का प्रिय आभूषण है। चाहे वो कृष्ण भगवान हो, चाहे सरस्वती माता हो, चाहे लक्ष्मी माता हो, चाहे इंद्र देव हो या शिव पुत्र कार्तिकेय हो या गणपति हो, सभी को मोरपंख बहुत प्रिय होता है। कहते हैं कि संध्या नामक असुर ने स्वर्ग पर आधिपत्य कर लिया था, देवताओं को बंदी बना लिया था और तभी भगवान ने असुर को मारने की एक योजना बनाई। योजना के अनुसार सभी देवता और सभी नौग्रह एक मोर के पंख में विराजित हो गए और इसकी वजह से ही मोर बहुत शक्तिशाली हो गया और इसके बाद संध्या असुर का वध कर दिया। तभी से मोर को पूजनीय और पवित्र माना जाने लगा। ये पंख हमारे जीवन को दिशा देता है और दशा को बदलने में सहायक होता है। दिशा और दशा दोनों के लिए मोर पंख का इस्तेमाल हर मनुष्य को करना चाहिए। और सिर्फ हमारे देश में नहीं, आपको बता दूं, ज़्यादातर एशिया के देशों में मोर पंख को अध्यात्म से जोड़कर देखा जाता है। प्रेम, प्रतिष्ठा, धीरज और स्नेह का सूचक माना गया है मोर पंख। चाहे ईसाई हो, वो पंख को अमरता, पुनर्जीवन और आध्यात्मिक शिक्षा का द्योतक मानते हैं। जो बौद्ध धर्म वाले होते हैं वो मोर कहते हैं कि जब अपने सारे पंखों को खोल देता है तो उस मोर के पंख को विचारों का और मान्यताओं में खुलेपन का प्रतीक माना गया है। जो इस्लाम होते हैं, मुस्लिम्स होते हैं, उनके धर्म में मोर के खूबसूरत पंख जन्नत के दरवाजे के बाहर अद्भुत शाही बाग का प्रतीक माने जाते हैं। और जो ग्रीक होते हैं वो मोर के पंखों को स्वर्ग और सितारों की निगाहों के साथ जोड़ते हैं। और हमारे धर्म में तो मोर पंख को ऐसे भी बहुत शुभ और खूबसूरत माना गया है। नज़र उतारने के लिए हो, भगवान की प्रतिमा का श्रृंगार करने के लिए हो, हमारे वातावरण को पवित्र करने के लिए हो, वास्तु दोष दूर करने के लिए हो, मोर पंख को हम बहुत प्रयोगी मानते हैं।
दोस्तों, मोरपंख का प्रयोग कहाँ कहाँ आप कर सकते हैं? वशीकरण हो, कार्य सिद्धि हो, भूत बाधा हो, रोग मुक्ति हो, ग्रह बाधा हो, वास्तु दोष निग्रह हो, और इसे सिर पर धारण करने से विद्या लाभ भी मिलता है। सिर पे ऐसे तो धारण नहीं किया जा सकता, इसलिए आपको अक्सर मैं बताती हूँ एक ताबीज के बारे में, इसके विशेष इसकी कवच बनाई जाती है मोरपंख की, वो बच्चों को धारण अगर कराया जाता है तो इससे बच्चे बहुत तेज होते हैं। अभी सरस्वती माता के उपासक हैं, विद्यार्थी हैं, इनको पुस्तकों के बीच में अभिमंत्रित मोरपंख रख करके लाभ उठाना चाहिए। मंत्र सिद्धि के लिए जपने वाली माला को मोर पंखों के बीच में रखा जाता है। कहते हैं आप अपने जो जप माला है उसे मोर पंखों के बीच में रहते हैं तो उसका प्रभाव और बढ़ जाता है। घर में अलग-अलग स्थान पर आप मोर पंख रखते हैं तो वास्तु दोष बदला जा सकता है। नवग्रह का पता बता ही दिया मैंने, सारे नवग्रहों का वास मोर पंख में बतलाया गया है और अपने जो भी रूम है उसमें मोर पंख आप रखते हैं तो वहाँ का वातावरण सकारात्मक होता है। हमारे धन, हमारे धर्म में मोर पंख को धन की देवी लक्ष्मी से भी जोड़कर देखा जाता है। लक्ष्मी सौभाग्य, लक्ष्मी सिर्फ पैसा नहीं होती है। लोग कहते हैं लक्ष्मी आएगी, कहने का मतलब है कि सिर्फ पैसा आएगा। लक्ष्मी को सौभाग्य, खुशहाली, धन धान्य, संपन्नता सभी को लक्ष्मी ही कहा जाता है और मोर के पंखों को यही लक्ष्मी को हासिल करने के लिए उपयोग करना चाहिए। आपके पास अगर बांसुरी है घर में तो आप मोर पंख को बांसुरी के साथ घर में रखते हैं तो आपके घर के जो रिश्ते हैं उसमें प्रेम रस खुलता है। ये ना केवल पैसों की तंगी दूर करता है बल्कि राहु की बुरी दशा के लिए विशेष रूप से मुक्ति पाई जाती है। अब आप समझ गए, काल सर्प के जो दोष होते हैं उसके लिए विशेष रूप से इसका उपाय किया जाता है। इवन कृष्ण भगवान को काल सर्प दोष था, इसीलिए उनकी माँ हमेशा उनके माथे पर मोरपंख धराती थी। जिन लोगों को राहु की दशा चल रही हो उन्हें आज के दिन माता सरस्वती को मोर पंख अर्पित करके सोते समय अपने तकिए के नीचे जो तकिए का गिलाफ होता है यानी कि जो कवर होता है पिलो कवर, उसके अंदर आपको मोर पंख रखना चाहिए। इससे राहु की दशा का प्रभाव कम हो जाता है, साथ ही साथ मन में अनजाना भय हो वो दूर हो जाता है। दोस्तों, जिस घर में नकारात्मक ऊर्जा ज़्यादा हो जाती है उस घर में कभी भी लक्ष्मी, सरस्वती, कोई भी देवी देवता हो वो प्रवेश नहीं करते। ऐसे में आपको तीन जगह है विशेष रूप से कि आप चाहते हैं कि आपके घर में लक्ष्मी, सरस्वती, सभी देवी देवता का प्रवेश बना रहे तो आपको इन तीन जगहों पर आज बसंत पंचमी के दिन माता सरस्वती को अर्पित करके मोर पंख का उपाय करना चाहिए। सबसे पहले तो आप पूजा करने के बाद अगर आपके पास घर में मोर पंख है या आप आज ला सकते हैं मार्केट से, किसी ऐसे स्थान पर लगा दीजिए जहां पर आने जाने वाले लोगों की नज़र सबसे ज़्यादा पड़ती है। इससे आपके घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा को ये पंख अवशोषित करता है। आप चाहे इसे वॉल्स पे लगा सकते हैं या फिर आप फ्लावर पॉट की तरह इसे किसी वेस में लगा सकते हैं। ये भी खूबसूरत लगता है, ये आपके घर की ब्यूटी को भी इन्हांस करेगा। ये उपाय ना सिर्फ आपके बल्कि आपके घर के सदस्यों के भी जीवन में समृद्धि लेकर के आता है।
दूसरी चीज़, सरस्वती पूजा है, बच्चों के लिए विशेष हम बात करते हैं, तो कोई बच्चा ज़्यादा जिद्दी हो, बीमार हो या कमज़ोर हो, दिमाग से कमज़ोर हो, तो मोर के उस पंख का एक पंखा जैसे बना लीजिए। और आप जाएंगे अक्सर रोड पे, आप ट्रैफिक जैम वगैरह में जाते हैं तो वहाँ बिकते रहते हैं मोर का पंखा का फ़ैन, तो आप चाहें तो वहाँ से ले सकते हैं और वहाँ पर ले करके उससे आप बच्चे को रोज़ हवा दें। 43 डेज़ आप करके देखिए, धीरे धीरे बच्चे की एक तो जिद कम होगी, उसकी तबीयत ठीक होगी, उसका गुस्सा भी सुधरेगा। और अगर बच्चा नहीं हवा देने देता है, बहस करता है, तो जिद ना करें, उसको और उकसाएं नहीं। उसके जो पंखा है, छत का जो फ़ैन होता है, सीलिंग फ़ैन, उस पर आपको ये पंख लगा देने चाहिए ताकि जब पंखा चले तो मोर के पंखों की हवा बच्चे को लगे। धीरे धीरे अपने आप उसकी जिद कम हो जाएगी, हट कम हो जाएगी। और बच्चे का मन अगर पढ़ाई में नहीं लगता है तो आप उनके कमरे में ऐसे भी दीवारों पर भी स्टिक कर सकते हैं या उनके तकिए की गिलाफ में घुसा के रख सकते हैं। जो भी ध्यान रखना चाहिए, कई बार ऐसा होता है, कई बार हमारे काम चलते चलते रुक जाते हैं। जो बिजनेस क्लास है, वर्किंग पर्सन है, जॉब में आदि में है, उनके लिए विशेष ये उपाय बता रही हूँ। घर से भी काफ़ी स्त्रियाँ काम करती है, वो भी ये कर सकते हैं। लंबे समय तक आपके काम रुक गए हैं तो ऐसे में आपको अपने बेडरूम के पूर्वी दक्षिण दिशा यानी कि south east corner of the house में आपको मोर का पंख लगाना चाहिए। इससे आप तुरंत आप देखेंगे आपके अटके हुए कामों का रास्ता मिल जाता है। मोर के पंख को चांदी की ताबीज में डालकर अगर छोटा बच्चा न्यू बॉर्न बेबी है तो या तो आप उसे चिंतामणि कवच दे सकते हैं। बच्चों को हमेशा, सभी को मैं निवेदन करती हूँ कि चिंतामणि कवच सभी बच्चों को पहना के रखना चाहिए। जो भी बच्चे जिद्दी हैं, पढ़ाई में कमज़ोर है, माइंड वीक है, तो बच्चों को चिंतामणि कवच देने से बच्चों का जीवन में आगे बढ़ते हैं, उनको शक्ति मिलती है, उनके कवच के रूप में वो हमेशा उन्हें बुरी नज़र से भी बचाता है, साथ ही साथ उनमें बैड हैबिट्स डेवलप नहीं होने देता। बच्चों को फोकस करने में, कंसंट्रेशन पावर बढ़ाने में, मेमोरी पावर बढ़ाने में बहुत इन्हांस करता है। और अगर आप नहीं कर सकते, चिंतामणि कवच आपके पास नहीं है, ऐसा नहीं होता है कि चिंतामणि कवच को सिर्फ बसंत पंचमी के दिन ही धारण कराया जाए, साल भर में किसी भी दिन आप बच्चे को ये धारण करा सकते हैं, शुभ दिन देख करके। और अगर नहीं होता है चिंतामणि कवच आपको अवेलेबल किसी भी कारणवश, तो आप बच्चे के सामने तब तक ये मोरपंख का उपाय कर सकते हैं। दोस्तों, घर हमारा एक मंदिर की तरह होता है और उसमें अगर रहने वाले लोग रोज़ आपस में झगड़ते रहते हैं तो ये मंदिर का ऑरा बिल्कुल ख़राब होने लगता है। घर अपवित्रता आ जाती है, चाहे आप कितनी भी पूजा पाठ करें वहाँ की ऑरा ख़त्म हो जाती है। वो फ़ायदा पूजा पाठ किया हुआ वहाँ से जो जागृत देवी देवता होते हैं वो चले जाते हैं। इसलिए पहला तो आपको झगड़ा करना ही नहीं चाहिए। और अगर बहुत ज़्यादा झगड़े बढ़ बढ़ गए हैं, आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश हो गया है, तो आपको मोर पंख अपने घर पे ज़रूर लगाना चाहिए, इसका उपाय करना चाहिए। स्पेशली अपने पास अपने घर में रखिए और जब भी लगे नेगेटिव ऊर्जा बढ़ रही है, मोर पंख को अपने हाथों में ले लीजिए और उसको ऊपर से नीचे तक फहराते हुए आपको पूरे घर में घुमाना चाहिए और घुमा करके वापस यथास्थान रख दीजिए।
इससे आपके घर के आसपास की या घर के अंदर में जितनी नेगेटिव ऊर्जा होगी, जितनी बुराई होगी, जितनी भी खराबी होगी, किसी का किया धरा होगा, वो छड़ जाते हैं। स्पेशली घर के जो साउथ ईस्ट कॉर्नर में, मैंने लोग अक्सर पूछते हैं मैम कौन सी दिशा में लगाएं, तो आप घर में इसे साउथ ईस्ट कॉर्नर में कहीं भी लगाते हैं तो इससे एक तो घर में बरकत बढ़ती है और अचानक से कष्ट नहीं आते हैं। तीसरी चीज़, मोर और सर्प में शत्रुता मानी गई है, यानी सर्प शनि और राहु के संयोग से काल सर्प भी बनता है योग, और साथ ही साथ यदि मोर का पंख इस दिशा में लगाते हैं, पूर्वी या उत्तर दिशा में या पश्चिम दीवार में, या फिर अपनी जेब में रखते हैं या डायरी में रखते हैं, तो काल सर्प दोष हो, राहु दोष हो, ये कभी परेशान नहीं करते। और अगर साइंटिफिकली भी देखा जाए कि अगर आपके घर में मच्छर, बिच्छू, विषैले जंतु, सांप आप आती है आते हैं, तो आपको मोरपंख अपने घर में ढेर सारा रखना चाहिए। अब मैं आपको बता देती हूँ, आज जो आप मोरपंख पूजा में चढ़ाएंगे या सरस्वती पूजा घर में करें या ना करें, माँ की फ़ोटो पे आप चढ़ा सकते हैं या ऐसे ही सरस्वती पूजा किए बिना भी आप मोरपंख का ये उपाय कर सकते हैं। आपको तीन मोरपंख लेने हैं। पहला मोर पंख आपको घर की अलमारी में या तिजोरी में रखना है। जिस स्थान पर सबसे अधिक पैसा रखते हैं ये मोर पंख भी वहीं रखा जाएगा। इससे एक और जहां आपकी तिजोरी भरेगी, आपके घर में अगर बरकत नहीं हो रही है, पैसा टिकता नहीं आता है, तो धन भी धीरे धीरे खर्च होने लगेगा। दूसरा मोर पंख आपको अपने घर के मंदिर में रखना है। वो घर में जहाँ भगवान को रखते हैं वहीं पर इस मोर पंख को आप रखें। साथ ही रोजाना अन्य भगवानों के साथ आपको इस मोर पंख की भी पूजन करनी चाहिए और इस मोर पंख से आपको अपने मंदिर में या भगवान देवी देवता को भी हवा देनी चाहिए। इससे आपके पैसों के मामले में किस्मत चमकती है और धन आगमन के नए द्वार खुलते हैं। तीसरा मोरपंख आपको अपने बेडरूम में बिस्तर के नीचे रखना चाहिए। ऐसा करने से कैसे रखेंगे, आपको अगर सुहाता है तो आप है ना पूरे गद्दे पे मोरपंख ला के बिछा सकते हैं और उसके ऊपर चादर डाल के उसके ऊपर सोइए। स्पेशली जो काल सर्प दोष जिनको होता है उनको ये उपाय करना चाहिए। अगर काल सर्प दोष की वजह से बहुत कठिनाइयाँ आ रही है तो ऐसा करने से क्या होगा, जब आप बेड पर सोएंगे तो आपके अंदर की या फिर निगेटिव एनर्जी आपके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, नज़र बाधा आ गई है, तो आप ये उपाय कर सकते हैं। या तो चिंतामणि कवच धारण करा सकते हैं और या फिर आप मोरपंख की ताबीज बनवा करके धारण कर सकते हैं। मोरपंख सिद्ध होना चाहिए, ये बात का ध्यान रखें। और या फिर आप मोरपंख पूरे उनके बिस्तर के नीचे फैला दीजिए और फिर आप उसके बाद में उस पर सोइए। आप देखेंगे धीरे धीरे आपके अंदर पॉजिटिव एनर्जी अपने आप आने लगेगी, अच्छा सोचने में मदद मिलेगी, अपने काम पर फोकस नहीं हो रहा है तो वो बढ़ जाएगा। इस तरह से आपके जीवन में ये मोर पंख आपको सफलता प्राप्त करने में साथ देती है। साथ ही साथ अ, कहा जाता है असीमित धन, मतलब अनाप शनाप पैसे आपको जीवन में मिलने लगते हैं। और या फिर आप चाहे तो अपने घर के मुख्य द्वार पर तीन मोर पंख एक साथ लगा करके उसके नीचे छोटी सी भगवान गणेश जी की प्रतिमा या चित्र लगा दीजिए, तो इससे भी घर के वास्तु दोष खत्म होते हैं। दोस्तों, बहुत ही छोटा सा उपाय है और आज अगर आपके पास मोरपंख है तो आप माता सरस्वती के सामने इसे ज़रूर स्थापित करें। कुछ लोग सोचते हैं हमने तो पहले चढ़ाया हुआ है, कहीं भी, भी चढ़ाया हुआ बासी नहीं होता है, ये फूल नहीं होता है, आप इन्हें स्थापित कर सकते हैं और फिर बाद में इस मोरपंख के उपाय ज़रूर कर सकते हैं। आप सभी को सरस्वती पूजा की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आज के लिए इतना ही। खिलखिलाते रहें, मुस्कुराते रहें। Take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की जय, सरस्वती मैया की।